अगर आपके डॉक्यूमेंट में फ़ोटो सही नहीं है या फ़ोटो नहीं है तो यह लेटेस्ट गाइडलाइन जुलाई 2022 आपको देखना ज़रूरी है। बिहार बोर्ड के द्वारा चाहे आप मैट्रिक, इंटर या अन्य परीक्षा पास किए हों, अगर आपके डॉक्यूमेंट में फ़ोटो का करेक्शन करवाना है तो आपको इस वीडियो में मैं बता रहा हूं कि क्या करना होगा। ये लेटेस्ट गाइडलाइन है जुलाई 2022 का और ये गाइडलाइन लागू होता है जो पुराना आवेदन आपने जमा किया हुआ है लेकिन अभी तक फोटो करेक्शन नहीं हुआ है, या आप नए आवेदन देने वाले हैं अभी तक आपने नहीं दिया है, नया हो या पुराना, आपका काम फोटो करेक्शन का तभी होगा जब इस गाइडलाइन के अनुसार आप डॉक्यूमेंट जमा करते हैं। तो बिहार बोर्ड से मैट्रिक, इंटर या अन्य परीक्षाओं में उत्तीर्ण विद्यार्थी को ध्यान देना है। अगर आपके डॉक्यूमेंट में फ़ोटो सुधार कराना है तो नए निर्देश जो जुलाई 2022 के हैं, इसके तहत दो अतिरिक्त डॉक्यूमेंट यानी दो एडिशनल डॉक्यूमेंट आपको बोर्ड के क्षेत्रीय कार्यालय में जमा करना होगा, जहां पुराना आवेदन आपने जमा किया है या जमा करने वाले हैं, अगर नया आवेदन है तो। फोटो सुधार संबंधी नया निर्देश पुराना जमा आवेदन, पहले से जमा किए गए आवेदन एवं जो नए आवेदन आप देने वाले होंगे, दोनों पर समान रूप से लागू होगा। वीडियो में बने रहिएगा क्योंकि इसी विषय पर मैं बात करूंगा। पहली बात, नया निर्देश का क्या है। नंबर वन, नए निर्देश जुलाई 2022 वन, स्कूल कॉलेज के प्रधान प्रधानाध्यापक जो भी हो, प्राचार्य हो या हेडमास्टर हो, अपने लेटर पैड पर एक लेटर के रूप में लिखेंगे आपके सारे डिटेल्स को और परीक्षार्थी का फोटो चिपकाकर अपने मोहर और साइन के साथ सत्यापित करेंगे, पत्रांक दिनांक के साथ। ये बोर्ड में जमा करना होगा। कौन लिखेगा? आपके स्कूल कॉलेज का हेड। स्कूल कॉलेज के लेटर पैड पर मोहर और स्टाम्प के साथ और डेट ऑफ इशू होगा। क्या लिखना है कॉलेज के हेड को, स्कूल के हेड को, ये अगले स्लाइड में है। और वही लैंग्वेज चाहिए, अपने मन से कोई लैंग्वेज नहीं चलेगा।
प्रमाणित किया जाता है कि परीक्षार्थी छात्र छात्रा का नाम यहाँ देना है, पिता का नाम, माता का नाम, रोल कोड, रोल नंबर, परीक्षा का वर्ष, वार्षिक कंपार्टमेंटल विशेष परीक्षा में इस विद्यालय से सम्मिलित हुए हैं। इनका फोटो बगल में हस्ताक्षर एवं मुहर के साथ सत्यापित करते हुए चस्पा यानी चिपका दिया गया है। इस आधार पर समिति द्वारा निर्गत सभी अभिलेखों में फोटो सुधार की अनुशंसा की जाती है। यही लैंग्वेज स्कूल कॉलेज के हेड जो होंगे अपने लेटर पैड पर एग्जैक्टली सेम लैंग्वेज उनको लिखना होगा और एक डिस्पैच नंबर होगा, निर्गत तिथि होगी लेटर की, एक चिट्ठी है एक तरह से जो कि सचिव बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को संबोधित होगा। उसमें एग्जैक्ट यही लैंग्वेज, अगर आपको स्कूल कॉलेज का हेड कोई और लैंग्वेज लिख देता है तो बोर्ड उसे स्वीकार नहीं करेगा, क्योंकि यही लैंग्वेज प्रिस्क्राइब किया गया है बोर्ड के द्वारा। दूसरी बात कि इसमें आपका फोटो भी होगा और फोटो भी अटेस्टेड करवाना पड़ेगा मुहर और स्टाम्प के साथ आपके जो स्कूल कॉलेज के हेड होंगे उनके द्वारा। अगर इस तरह से नहीं होता है, मैंने बताया आपको लौटा दिया जाएगा और फिर से कहा जाएगा कि स्कूल कॉलेज से दोबारा करवा कर ले आइए। ये पहला बात। प्रधानाध्यापक शिक्षण संस्थान के प्रधान से प्राप्त ऐसे पत्र का पुनः सत्यापन समिति अपने स्तर से करेगी कि यह पत्र संबंधित विद्यालय शिक्षण संस्थान से निर्गत किया गया है या नहीं। अगर कोई फर्जी बनाकर देता है तो इसका भी वेरिफिकेशन क्षेत्रीय कार्यालय बोर्ड के द्वारा होगा, बचने वाली बात नहीं है, और सही पाए जाने पर फोटो सुधार की कार्रवाई की जाएगी। इसलिए आपको स्कूल कॉलेज में जाना है, वहाँ बताना है कि इसी लैंग्वेज में मुझको सर्टिफिकेट चाहिए स्कूल कॉलेज के लेटर हेड पर मोहर और स्टाम्प के साथ, तभी आपका ये काम हो पाएगा। निर्देश दूसरा क्या है? संबंधित परीक्षार्थी छात्र छात्रा के द्वारा भी एक एफिडेविट देना होगा। ध्यान रहे, एफिडेविट में आपका फोटो भी होगा, बिना फोटो का एफिडेविट नहीं होगा। ये कौन देगा एफिडेविट? स्टूडेंट देगा, जिसके डॉक्यूमेंट में फोटो सुधार करवाना है वो एफिडेविट देगा स्टूडेंट। और ये कैसा एफिडेविट होगा? उसमें कैंडिडेट का फोटो लगेगा, जो कार्यपालक दंडाधिकारी के समक्ष लिया जाएगा, यानी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का ये एफिडेविट होगा। क्या लैंग्वेज लिखना है, ये लैंग्वेज अगले स्लाइड में है। अपने मन से कोई भी लाइन अगर आपने लिख दिया तो फिर बोर्ड कहेगा कि दूसरा एफिडेविट उसी लैंग्वेज का बनाकर ले आइए। इसलिए इस वीडियो को जो एफिडेविट का लैंग्वेज है हाथ से लिख लीजिए और टाइप करवा लीजिएगा जाकर मार्केट में। और ये एफिडेविट आपको कोर्ट से बनता है, साइन होगा आपका executive magistrate, first class executive magistrate, और उस एफिडेविट पर आपका फोटो होगा। ध्यान रखिएगा, बिना फोटो का नहीं।
मैं आपका नाम, पिता का नाम, माता का नाम, साकिम ग्राम पोस्ट पत्रालय थाना जिला रोल कोड रोल नंबर वर्ष की वार्षिक कंपार्टमेंटल विशेष परीक्षा में इस विद्यालय महाविद्यालय से इस श्रेणी में उत्तीर्ण हुआ हुई हूँ। समिति द्वारा निर्गत प्रमाण पत्रों में मेरा फोटो नहीं है या त्रुटिपूर्ण है, जो लागू हो लिखिएगा। इसमें सुधार के लिए इस शपथ पत्र के साथ चस्पा यानी चिपका कर समर्पित किया जा रहा है। फिर पैराग्राफ दूसरा होगा। एतद द्वारा शपथ पत्र यह भी शपथ पूर्वक यह भी घोषणा की जाती है कि यदि मेरा फोट, मेरा फोटो उपयुक्त वर्णित मेरी पहचान के विरुद्ध पाया गया जाएगा तो समिति मेरे सभी प्रमाण पत्रों को रद्द करते हुए मेरे विरुद्ध आवश्यक कानूनी कार्रवाई करने के लिए स्वतंत्र होगी। अब इसको हाथ से लिख लीजिए, दो मिनट तीन मिनट लगेगा, हाथ से ठीक लिख लीजिए, आराम से वीडियो को पॉज करके रोक कर और यही लैंग्वेज जाकर टाइप करवा लीजिए और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के यहाँ सेम लैंग्वेज पर आपको एफिडेविट बनवाकर आपका फोटो चिपका कर आपका उस पर साइन होगा और आपको देना पड़ेगा समिति के क्षेत्रीय कार्यालय में। अगर पुराने आवेदन आपका जमा है तो ये दो डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, एक कैंडिडेट का एफिडेविट जिस पर फोटो है और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट हो और सेम लैंग्वेज होना चाहिए, इसलिए इसको हाथ से कलम से लिख लीजिए और जाकर वहाँ टाइप करवा लीजिए। और स्कूल के लेटर हेड पर उसका भी यहाँ पर एफिडेविट आपका है, ये एफिडेविट ये भी हाथ से लिख लीजिए और वहाँ स्कूल कॉलेज को बोलना है कि आप यही लैंग्वेज सेम लैंग्वेज आपको स्कूल कॉलेज के लेटर हेड पर लिख कर देगा। ये दो डॉक्यूमेंट आपको जमा करना होगा, तभी आप तभी आपका आगे का काम हो पाएगा, अदरवाइज आपका काम रुका रहेगा। तो ये दो बातें अभी और भी इसमें मैं बता दूं, ये दो दो बातें हैं। तो आप जैसे ही दो डॉक्यूमेंट आपका जमा कीजिएगा तो जो पुराना आवेदन फोटो सुधार के लिए आपने जमा किया हुआ है वो मामला आगे बढ़ेगा। अगर आप नया आवेदन देना चाहते हैं तो फिर ये सब डॉक्यूमेंट के साथ आपको देना पड़ेगा। अब एक नया जो पॉलिसी चेंज है कि केवल एक डॉक्यूमेंट में ही फोटो सही है। अभी तक तो नियम था कि कम से कम दो डॉक्यूमेंट, यानी चार डॉक्यूमेंट में कम से कम दो, चार डॉक्यूमेंट कौन कौन? प्रमाण पत्र, अंक पत्र, रजिस्ट्रेशन और एडमिट कार्ड। ये चार में दो सही होने पर ही फोटो सुधार का आवेदन क्षेत्रीय कार्यालय में लिया जाता था। ऐसे बहुत से स्टूडेंट पाए गए जिनके केवल और केवल एक डॉक्यूमेंट में फोटो सही था। तो केवल एक डॉक्यूमेंट में ही फोटो सही है तो क्या करें? किसी परीक्षार्थी छात्र छात्रा का समिति के किसी एक प्रमाण पत्र में ही सही फोटो है तो वैसे मामलों में आपको भी आवेदन अब लिया जाएगा। पहले तो लिया ही नहीं जाता था, अब लिया जाएगा। लेकिन आपको भी स्कूल कॉलेज के लेटर पैड पर वही लैंग्वेज जो इस वीडियो में मैंने बताया है, बताया हूँ, लिखवा कर आपका उसमें फोटो सत्यापित होगा और एक एफिडेविट, फोटो वाला एफिडेविट एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के सामने ये दोनों डॉक्यूमेंट अन्य डॉक्यूमेंट के अलावा देना पड़ेगा। यानी कि एक फोटो वाले का भी आवेदन अब लिया जाना शुरू हो गया है, लेकिन तब लिया जाएगा जब ये दो डॉक्यूमेंट भी अन्य डॉक्यूमेंट के साथ आप देंगे, स्कूल कॉलेज के लेटर हेड पर और दूसरा आपका फोटो वाला एफिडेविट सेम लैंग्वेज। लैंग्वेज में परिवर्तन कीजिएगा तो दोबारा दोहराया जाएगा, दोबारा लेकर आइएगा। उपयुक्त दो नए डॉक्यूमेंट के अतिरिक्त, ये तो दो डॉक्यूमेंट बता दिया, एक स्कूल कॉलेज वाला और एक एफिडेविट, इसके अतिरिक्त आपको आधार कार्ड की प्रति देनी होगी। आधार कार्ड देना ही देना है। और आधार कार्ड के अलावा भारत सरकार या राज्य सरकार द्वारा निर्गत न्यूनतम एक अन्य फोटो वाला कोई पहचान पत्र, राशन कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, पैन कार्ड हो, वोटर आईडी हो, पासपोर्ट हो, बैंक पासबुक हो, कोई भी एक और देना होगा जिसमें कि आपका फोटो चिपका हुआ है। ऐसा आईडी कार्ड, आइडेंटिटी कार्ड जिसमें फोटो हो, लेकिन यही आइडेंटिटी कार्ड जो भारत सरकार या राज्य सरकार के द्वारा निर्गत हो। एक आधार कार्ड का फोटो और एक आपका एक अन्य डॉक्यूमेंट जो भारत सरकार या राज्य, तो आपके पास पैन, वोटर आईडी कार्ड तो होगा ही, तो ये सब जमा कर सकते हैं, या राशन कार्ड भी हो सकता है जिसमें आपका फोटो हो। तो ये दो चीज़ देना है। किसी विद्यार्थी द्वारा बिहार बोर्ड द्वारा जारी निम्न में से एक भी डॉक्यूमेंट है तो फोटो सुधार आपका होगा। पहले दो था, अब एक हो गया। पंजीयन कार्ड, प्रवेश कार्ड, अंक पत्र, औपबंधिक प्रमाण पत्र, मूल प्रमाण पत्र और उपस्थिति पत्रक तो बिहार बोर्ड में रहता है, जो एग्जाम के में अटेंडेंस आप बनाते हैं हर दिन का। तो कुल मिलाकर पांच डॉक्यूमेंट मान लीजिए, पंजीयन, प्रवेश पत्र, अंक पत्र, औपबंधिक और मूल। इन पांच में कोई एक में भी सही फोटो है, अब आपका आवेदन लेना शुरू हो जाएगा, ये मैं कह रहा हूँ। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, लेकिन इन सब की कॉपी आपको देनी होगी। पांच डॉक्यूमेंट आपको चाहिए ही चाहिए। पहला, हैंड रिटन या टाइप एप्लीकेशन, एक आवेदन सचिव के नाम तो लिखिएगा ही, हाथ से लिखिए या टाइप करवा लीजिए, पहला पॉइंट वही है। और इसको स्कूल कॉलेज के हेड से फॉरवर्ड करवाना पड़ेगा, अग्रसारित। पहला पॉइंट यही कहता है। एक आवेदन क्या लिखिएगा, मेरा फोटो गलत है, मुझे फोटो सुधार किया जाए, यही सब उसमें जो नॉर्मल लिखा जाता है। आवेदन कैसे लिखना चाहिए इसका एक मैंने बताया है अपने यूट्यूब पर, आप उसको खोज सकते हैं कि सुधार के लिए आवेदन कैसे लिखें। दूसरा पॉइंट है एफिडेविट, तो एफिडेविट के बारे में मैंने चर्चा कर दिया। तीसरा है आपको स्व अभिप्रमाणित कॉपी लगाना पड़ेगा, जीरोक्स, ओरिजिनल सर्टिफिकेट का, मार्कशीट का, रजिस्ट्रेशन का और एडमिट कार्ड का। ये तीन नंबर की बात हुई। और चार नंबर कहता है आधार कार्ड की कॉपी, ये चर्चा हो गई। यानी ये चार डॉक्यूमेंट आपको देना ही देना होगा। और पांचवा क्या वो मैंने बताया, स्कूल कॉलेज के लेटर हेड पर है ना, तो वो पांचवा हो जाएगा।
यदि किसी छात्र के अभिलेख पर त्रुटिवश छात्रा का फोटो, लड़का के जगह पर लड़की का, लड़की के जगह पर लड़का का फोटो आए तो यहाँ पर भी आपको साक्ष्य देखकर फोटो सुधार की कार्रवाई की जाएगी। यह भी नियम में है, तो इसको भी ध्यान रखना है आप सबों को। फोटो सुधार हेतु क्या क्या देना पड़ेगा वो मैंने बता दिया। फोटो सुधार दीर्घ सुधार यानी मेजर करेक्शन है, छः सौ रुपया इसका आवेदन शुल्क है। फोटो सुधार इज ए मेजर करेक्शन, तो छः सौ रुपया लगता है। और आवेदन एवं कागजात जमा होने पर फोटो सुधार में समय लगता है, इसको एक महीना तो मिनिमम मान के चलिए कि लगता है फोटो सुधार में। जल्दी कीजिएगा, नहीं होगा। और ये क्षेत्रीय कार्यालय में जमा कीजिएगा और बोर्ड, पटना बोर्ड में इस पर निर्णय लिया जाता है और फिर डिसीजन बताया जाता है कि एक्सेप्ट किया गया कि नहीं किया गया। ध्यान दीजिए, आपका फोटो सुधार हो गया तो पुराना डॉक्यूमेंट तो बेकार हो जाता है। अब आपको फ्रेश डॉक्यूमेंट डुप्लीकेट सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि पुराना वाला सब इनवैलिड हो जाता है क्योंकि उसमें फोटो नया आ गया। तो आपको सभी डुप्लीकेट निकलवा लीजिए, मार्कशीट, सर्टिफिकेट, पंजीयन जो जो मिलता है। एडमिट कार्ड तो मिलता नहीं है, और अब उसके लिए भी अलग से प्रक्रिया होगी। डुप्लीकेट के लिए भी आपको कैसे क्या चाहिए उसका भी फॉर्मेट है। डुप्लीकेट के लिए आवेदन कैसे लिखें वो भी हमने बनाया, इसमें बनाया है। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी उसका लिंक हम आपको देंगे। तो ये सब चीज़ें हैं, आपको जो डाउट है अगर तो कमेंट बॉक्स में प्रश्न कर सकते हैं। कोई भी आपका क्वेश्चन है, आंसर है, वेलकम है, कमेंट बॉक्स में इस वीडियो में कीजिए। और इस वीडियो को सबको बताइए, ए टू जेड लोगों को बताइए, क्योंकि ये नया गाइडलाइन इसी महीने जुलाई 2022 का है फोटो सुधार का। और अगर आप ये नहीं देते हैं तो आपका काम आगे बढ़ेगा ही नहीं। मैंने बताया जो पुराना आवेदन आप पहले से जमा किए हुए हैं लेकिन अभी तक फोटो सुधार नहीं हुआ है, वो भी काम तभी आगे बढ़ेगा जब ये दो डॉक्यूमेंट आप आगे जमा करेंगे, है ना। पुराना जमा जो किया हुआ है और जो नया आवेदन आप देंगे, दोनों पर ये गाइडलाइन लागू होता है। और मैंने बताया ये गाइडलाइन दो चीज़ है। निर्देश वन में स्कूल कॉलेज के हेड से एक उसके लेटर पैड पे देना होगा, फोटो आपका उस पर चिपका हुआ रहेगा। और दूसरा गाइडलाइन है आपका एफिडेविट, और दोनों का लैंग्वेज है। अब क्या कीजिएगा, लैंग्वेज कहाँ से लाइएगा, आप इसी वीडियो को रोक कर पॉज करके आराम से हाथ से लिख लीजिए पेन पेंसिल से, और उसको जाके टाइप करवा लीजिए। Same language, full stop comma का भी अंतर नहीं होना चाहिए। केवल अपना डिटेल्स भर लीजिए, नाम, पिता का नाम, रोल कोड, रोल नंबर, ये सब बस। और फिर आप क्षेत्रीय कार्यालय में जमा कीजिए। अगर कोई नहीं लेता है, क्षेत्रीय कार्यालय में परेशान करता है, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। हज़ारों विद्यार्थियों को फ़ायदा मिल रहा है, कमेंट बॉक्स में लाभ ले रहे हैं, फिर मैं वहाँ पर आपको वहाँ से सपोर्ट मिल जाएगा, आप चिंता ना कीजिएगा। इसलिए आप फटाफट इन काम को कर लीजिए, क्योंकि ये नए गाइडलाइन के अनुसार होंगे, फोटो सुधार संबंधी नए निर्देश। कहना नहीं होगा, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक आप फॉरवर्ड कीजिए ताकि सभी को लाभ हो, सभी को पता चले ये नया गाइडलाइन का पालन करना है। इसको जरूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much, all the best.